Hello my friends, you are welcome in this English YouTube class. I am teaching you noun. In noun, I am going to teach you about the gender. Gender के बारे में पढ़ाने जा रहा हूं. There are four types of noun based on gender. Gender के आदार पर संगया ही चार प्रकार के होती है. Gender के आदार पर चार प्रकार के संगया ही होती है. The first masculine gender, second feminine gender, third common gender, fourth neutral gender, masculine gender यानि पुली, वो संगया है जो masculine है उसको पुली कहते हैं. जो female को, ताकत को, hardness को रेप्र करें उनको masculine gender कहते हैं. Second feminine gender, feminine gender इस्ट्री लिए, वो संगया है जो female को, इस्ट्री को, कमजोर पन को या को मलता को रेप्रकें वो से feminine gender कहते हैं. Common gender, common gender means वो संगया है जिसमें स्ट्री और पुर्स दोनों gender हो, वो common gender होते हैं. Neutral gender, जिसको कहते हैं, नपुस्कलिंग, जो नए तो feminine हो और नए masculine हो, वो से neutral gender कहते हैं, नपुस्कलिंग कहते हैं. Okay, so there are four types of gender, masculine, feminine, common gender and neutral gender. The first one is masculine gender, masculine gender, these nouns ये संगया है, रेप्पर है, इंगित करती हैं, तो male, male को कुर्ष को इंगित करती हैं, Power, Power को इंगित करती है, Strength, ताकत को इंगित करती है, and hardness और सक्थाई को इंगित करती हैं, वो से जिनमें पुर्ष कुलों हो, जिसमें ताकत हो, जिसमें स्ट्रेंथ हो, जिसमें सक्थाई हो, वो से पुलिंग कहलाती है, masculine gender कहलाती हैं, इसलिए पुलिंग को इंगित करता है, पुर्ष को इंगित करता है, पुलिंग है यह, पावा जैनि सक्थाई, वाइलेंस इंसा, यह भी hardness और पावर की बज़र से, masculine gender में आते हैं, ओके, फादर, फादर, मेल को इंगित करता है, पुर्ष को इंगित करता है, इसलिए यह, पुलिंग आते हैं, सन, सुई, समर, गर्णी, टाइम, समे, थंडर, गर्णा, इस नाम्स रेफर, टू मेस्कुलिन, विकोज ओव ती हाड़नेज, एंड पावर, यह संग्याय है, वो मेस्कुलिन जैन्डर में आती हैं, क्योंकि, ताकत को, यह ताकत को, और सक्थाई को रेफर करती है, हाड़न ताकत को रेफर करने विए, मेस्कुलिन जैन्डर के अंदराती है, वो भी कई संग्याय है, जो ताकत और हड़नेज की वज़े से, मेस्कुलिन जैन्डर कहलाती है, ओके, नेच्ट इस फेमिन जैन्डर, फेमिन जैन्डर मींस इस्त्रिली, इस नाम्स रेफर, यह संग्याय इंगित करती है तो फिमेल को इस्त्री को, विकनेस कमजोरी को, एंड सोफ्टनेस और कोममता को, वो संजय जो इस्त्री कमजोरी और सोफ्टनेस कोममता को रेपर करें, इंगित करें, वो संजय इस्त्रीलिक कहलाती है, फेमिनिंग जेंडर कहलाती है, जैसे टाइगरेस, नांगी ये फिमेल को रफर करती है फिमेल है ये संगे फिमेल को इंगीत करती इसलिए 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 कहला भी है इसलिए प्यार्ट tämä और गोडेश जा these knowns are female these nouns refers to softness and weakness ये सही है जिसे पीस में से सांसी नेचर प्रकरती अर्थ परत्वी गोडेज देवी ये अपने softness की वज़े से इस्त्री लिंग कहलाती है इस्त्री लिंग होती है next number three number three is common gender तीसर नमर है वो common gender है common gender these nouns refer ये सेंगाई रेफर करती है इंगीत करती है बहुत male and female इस्त्री और पुर से दोनों इस्त्री लिंग को भी रेफर करती है और पूल लिंग को भी रेफर करती है दोनों को इंगीत करती है इसलिए इसलिए इनको common gender करते है जैसे like child, baby teacher, student servant cousin, infant, thief neighbor ये सेंग जाए स्त्री को भी रेफर करती है और पूल से को भी रेफर करती है जैसे child, baby child और baby दोनों का मतब बच्चा होता है चाहिए female हो, चाहिए male हो दोनों को बच्चा ही कहते है teacher teacher is also common gender common gender है अध्याफक होता है teacher का मतबलो और teacher का मतबलो अध्याफिका भी होता है student student में स्चातर और student में से छात्रा तो दोनों आतेश में छात्रा और छात्रा servant servant में स्चातर और servant का मतले होते है नोकरानी कजिन कजिन ने सचे रा भाई और कजिन सचे रही भाही वी के नोट यूज कजिन ब्रदर और कजिन सिस्टर कजिन ब्रदर और कजिन सिस्टर यूज नहीं किया जा सकता है infant infant means sissu श्टर और shepherd और ऑनमेल ये फिमेल और मेल दोनों है ऑके से छोर वी उता है और और जूल नहीं भी होता है तो को बंच रहें नेबर नेबर में से पड़ों से सब्सक्राइब ये मेल और दोनों को रेबढ़े करते हैं और इनकले प्रोण यूज हो तो यूज होता है और शी भी यूज होता है, okay? next number four is neutral gender, neutral gender means nafux nafusli, neutral gender is nafusli, these naans, ये संगये रेफर, रेफर करती है, इंडित करती है, neutral gender रेफर करता है, ये संगये रेफर करती है, to in and have things, निर्जीव चीजों, जो निर्जीव चीज़े हैं, उनको न्यूटर जेंडर कहते हैं, we are neither male और no male, जो ने तो male है, ने तो kurs है, पर नही इस्तरी है, उनको न्यूटर जेंडर कहते हैं, जैसे copy, book, room, paper, tv, box, pen, flower, window, door, जो निर्जीव चीज़े हैं, जो नए तो female को वेक्ट करती हैं, उनको न्यूटर जेंडर कहते हैं,